हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AKS LAW Classes में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Muslim Law के most important MCQ question part third. इससे पहले हम पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड को अपलोड कर चुके हैं, उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, मुस्लिम विधि के स्रोत के रूप में सुन्ना को मान्यता दी गई है। ऑप्शन ए शिया संप्रदाय द्वारा, ऑप्शन बी सुन्नी संप्रदाय द्वारा, ऑप्शन सी सभी मुस्लिम संप्रदाय द्वारा, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? यदि आपको इसका सही उत्तर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सुन्नी संप्रदाय द्वारा। क्वेश्चन नंबर 52, विवाह के बाद मेहर की धनराशि ऑप्शन ए कभी नहीं बढ़ाई जा सकती, ऑप्शन बी निकाह के 2 वर्ष के भीतर बढ़ाई जा सकती है, ऑप्शन सी किसी भी समय बढ़ाई जा सकती है, ऑप्शन डी यदि बढ़ाई जा सकती है तो पति पर बाध्यकारी नहीं होगी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी किसी भी समय बढ़ाई जा सकती है, यानी विवाह के बाद जो मेहर की राशि होती है, निकाह के बाद की मेहर की राशि, वो किसी भी समय बढ़ाई जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 53, एक मुस्लिम महिला का किताबी से विवाह ऑप्शन ए शून्य होता है, ऑप्शन बी अमान्य होता है, ऑप्शन सी वैध है, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए शून्य होता है। क्वेश्चन नंबर 54, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य मुसलमान के लिए वर्जित है? ऑप्शन ए दान देना, ऑप्शन बी मूर्ति पूजा, ऑप्शन सी तीर्थ यात्रा करना, ऑप्शन डी रोजा न रखना। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मूर्ति पूजा करना। क्वेश्चन नंबर 55, निम्नलिखित में से कौन वक्फ का वैध उद्देश्य नहीं है? ऑप्शन ए मस्जिदों में रोशनी का खर्च, ऑप्शन बी कदम शरीफ मनाने का खर्च, ऑप्शन सी वाकिफ की निजी संपत्ति के मरम्मत का खर्च, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी वाकिफ की निजी संपत्ति के मरम्मत का खर्च। क्वेश्चन नंबर 56, निम्नलिखित में से किस पर सुन्नी विधि लागू नहीं होती है? Option A Maliki, option B Hanbali, option C Shafi, option D Ismaili. तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है option D Ismaili. Question number 57, Abdul Qadir versus Salima वाद परिभाषित करता है। ऑप्शन ए निकाह, ऑप्शन बी मुता विवाह, ऑप्शन सी मेहर, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए निकाह, यानी अब्दुल कादिर वर्सेस सालिमा का वाद निकाह को परिभाषित करता है। क्वेश्चन नंबर 58, मुतवल्ली होता है। ऑप्शन ए नीलामी करने वाला, ऑप्शन बी दान ग्रहीता, ऑप्शन सी, ये ऑप्शन ए लिख गया है गलती से, ऑप्शन सी है वक्फ संपत्ति पर कब्जा रखने वाला, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है option C in sorry option D इनमें से कोई नहीं, यानी मुतवल्ली होता है जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कोई भी नहीं है, यानी ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 59, शिया विधि के अनुसार गवाहों की अनुपस्थिति में किया गया विवाह ऑप्शन ए सही है, ऑप्शन बी बातिल है, ऑप्शन सी फासिद है, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर 60, मुस्लिम विधि के अनुसार संपत्ति का दान ऑप्शन ए मौखिक हो सकता है, ऑप्शन बी लिखित होना चाहिए, ऑप्शन सी लिखित एवं पंजीकृत होना चाहिए, ऑप्शन डी लिखित या मौखिक किसी प्रकार से किया जा सकता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन क्या होगा? इसका सही उत्तर बताइए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी लिखित या मौखिक किसी भी प्रकार से किया जा सकता है। Next question, question number 61, Muslim महिला विवाह विच्छेद पर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम पारित हुआ। ऑप्शन ए उन्नीस सौ पिचासी में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिरासी में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियासी में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ चौरासी में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियासी में। क्वेश्चन नंबर 62, एक शिया स्त्री द्वारा सुन्नी पुरुष से विवाह करने पर विवाह उपरांत ऑप्शन ए वह स्त्री शिया विधि से शासित होगी, ऑप्शन बी वह स्त्री सुन्नी विधि से शासित होगी, ऑप्शन सी उस स्त्री की इच्छानुसार सुन्नी अथवा शिया विधि से शासित होगी, ऑप्शन डी स्त्री पर उसके पति की इच्छानुसार सुन्नी अथवा शिया विधि लागू होगी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी वह स्त्री सुन्नी विधि से शासित होगी, यानी एक शिया स्त्री यदि सुन्नी पुरुष से विवाह करेगी तो वह स्त्री सुन्नी विधि से शासित होगी। क्वेश्चन नंबर 63, सुन्नी विधि के अंतर्गत अवयस्क पुत्र की हिजानत का अधिकार माँ का है। ऑप्शन ए दो वर्ष की आयु तक, ऑप्शन बी पाँच वर्ष की आयु तक, ऑप्शन सी सात वर्ष की आयु तक, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सात वर्ष की आयु तक। क्वेश्चन नंबर 64, एक अवयस्क विवाहित मुस्लिम लड़की की अभिरक्षा का अधिकार है। ऑप्शन ए पति को, ऑप्शन बी माँ को, ऑप्शन सी पति की माँ को, माँ का, ऑप्शन डी पिता का। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? यानी एक अवयस्क विवाहित मुस्लिम लड़की की अभिरक्षा का अधिकार है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी पिता का। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, तलाक की घोषणा तीन बार लगातार तीन प्रहार के दौरान कहा जाता है। ऑप्शन ए तलाक हसन, ऑप्शन बी तलाक एहसान, ऑप्शन सी तलाक उल विद्दत, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तलाक हसन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, पैगंबर मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद निम्नलिखित में से कौन उनका उत्तराधिकारी हुआ? ऑप्शन ए फातिमा यानी उनकी पुत्री, option B Abu Bakr, option C Fatima के पति, ऑप्शन डी उमर। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है option B Abu Bakr. Question number sixty seven, Muslim विधि में अवयस्क की संपत्ति का कानूनी संरक्षक है। ऑप्शन ए पिता, ऑप्शन बी माता, ऑप्शन सी भाई, ऑप्शन डी चाचा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पिता। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, मुस्लिम विधि में वयस्कता की आयु क्या है? ऑप्शन ए चौदह वर्ष, ऑप्शन बी पंद्रह वर्ष, ऑप्शन सी सोलह वर्ष, ऑप्शन डी अठारह वर्ष। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पंद्रह वर्ष। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, सुन्नी विवाह में काजी की औपचारिकता का पालन न किया जाना विवाह को क्या बना देती है? ऑप्शन ए वैध, ऑप्शन बी शून्य, ऑप्शन सी शून्यकरण या ऑप्शन डी अनियमित। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? यदि आपको पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स बताइए। साथ ही साथ जो हम क्वेश्चन करते हैं उसका उत्तर आप कमेंट करते जाया करिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी अनियमित। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, मुस्लिम विवाह की प्रकृति है। ऑप्शन ए सिविल संविदा, ऑप्शन बी धार्मिक संस्कार, ऑप्शन सी विक्रय की संविदा, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सिविल संविदा, यानी मुस्लिम विवाह की प्रकृति जो है वह सिविल संविदा है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन से विचार पद्धति शिया संप्रदाय की विचार पद्धति नहीं है? Option A Ithna Ashariya, option B Shafi'i, option C इस्मा, इस्माइलिया, ऑप्शन डी जैदी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन कह रहा है कि शिया संप्रदाय की विचार पद्धति नहीं है, तो विचार पद्धति हमने आपको बता दी, उसमें से कौन सी विचार पद्धति शिया विधि की नहीं है, शिया संप्रदाय की नहीं है। पहला हो गया अथना अथारिया, अथना अशारिया, option B Shafi'i, option C Ismailiya, option D Zaidi. तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी शाफई, यानी शाफई जो है वो शिया संप्रदाय की विचार पद्धति नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, निम्नलिखित में से किसे अवयस्क के विवाह की संविदा करने का अधिकार नहीं है? ऑप्शन ए पिता, ऑप्शन बी सौतेला पिता, ऑप्शन सी पितामह, ऑप्शन डी सगा भाई। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सौतेला पिता। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, निम्नलिखित में से किस वाद में न्यायालय द्वारा यह मत व्यक्त किया गया कि मेहर की राशि सामान्यतया मौखिक संविदा द्वारा तय की जाती है और यह रीति मान्य है? Option A Mohammad Shahabuddin versus Umartul Sul, Option B Shrimati Nazma Begum versus Rizwan Ali, option C Abdul Qadir versus Salima, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा option A Mohammad Shahabuddin versus Umartul Sul. Question number seventy four, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, इस वाक्य का एक साथ तीन बार उच्चारण कौन सा तलाक है? ऑप्शन ए तलाक ए एहसान, ऑप्शन बी तलाक ए हसन, ऑप्शन सी तलाक ए सुन्नत, ऑप्शन डी तलाक उल विद्दत। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी तलाक उल विद्दत। तो इस तरीके से हमने Muslim Law के टोटल 74 क्वेश्चनों को सॉल्व कर लिया है। आगे भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें जिससे वो भी इसका लाभ उठा सकें। Okay, thank you so much.